माँ बोली, बेटा, सोफा लेटने के लिए नहीं, बैठने के लिए होता है। बेटा बोला हाँ माँ तो चप्पल भी मारने के लिए नहीं, पहनने के लिए होती है। पत्नी सो रही थी। पति ने देखा उसके पैरों के पास एक नागिन गुजर रही थी। पति धीरे से बोला, डस ले डस ले। नागिन बोली, अरे, मैं तो चरण स्पर्श करने आई हूँ। गुरु देवी है हमारी। पत्नी ने उंगली के इशारे से पति को बुलाया। पति बोले, बोल, क्या काम है? पत्नी बोली, कुछ नहीं, बस अपनी उंगलियों की ताकत चेक कर रही थी। वो मुड़ मुड़ कर देख रहे थे हमें, हम मुड़ मुड़ कर देख रहे थे उन्हें। वो हमें, हम उन्हें हम उन्हें, वो हमें, क्योंकि परीक्षा में न उन्हें कुछ आता था और न हमें। सर बोले, किसी ऐसी जगह का नाम बताओ जहाँ पर बहुत लोग हो, फिर भी तुम अकेलापन महसूस करते हो। संता बोला, ओ सर जी, एग्ज़ाम हॉल ही ऐसी जगह है जहाँ हम सब एक साथ होते हुए भी अकेलापन महसूस करते हैं। डाइनिंग टेबल के ठीक ऊपर शर्मा जी की छत टपक रही थी। प्लम्बर ने पूछा, सर, आपको कब पता चला? शर्मा जी बोले, कल रात को जब मेरा पैग तीन घंटे तक ख़त्म ही नहीं हुआ। प्रेमिका बोली, जानू, तुम हफ़्ते में कितनी बार सेव करते हो? प्रेमी बोला, मैं तो दिन में बीस तीस बार सेव करता हूँ। प्रेमिका बोली, पागल हो गए हो क्या? प्रेमी बोला, यार मैं तो नाई हूँ।